नमस्कार मित्रों, BICE E-LEARNING स्टूडियो से फिर एक बार एक नई कहानी के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूं। आइए एक नई कहानी के साथ आज फिर आपसे बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। कहानी कुछ यूं शुरू हो रही है। एक व्यक्ति बहुत पढ़ा लिखा है, कंपनी में एक ऊंचे पद पर है और उसके नीचे कई कर्मचारी काम करते हैं, बहुत बड़ा ओहदा। एक मीटिंग लेने के लिए अपने एक शहर से दूसरे मेट्रोपॉलिटन जाना था। मेट्रोपॉलिटन सिटी 200 किलोमीटर दूर था। जब वो निकले, बीच रास्ते में उन्हें लगा कि बारिश का मौसम है, उमस भी कुछ ज़्यादा है, ऐसे में एसी को थोड़ा बढ़ा दिया जाए और निकल जाएं। जैसे ही वे एक पुल पर चढ़े, पुल पर चढ़ते ही उनकी कार का टायर पंचर हो गया। इधर से उमस, पुल पर अकेले और नीचे बहती हुई नदी। वो अपनी कार से उतरे, अपना कोट उतारा और उसके बाद उनको लगा कि आज स्टेपनी चेंज करके और मैं समय पर पहुंचूंगा। उन्होंने टायर खोला तो टायर खोलने के बाद में जो टायर के जो बोल्ट होते हैं, जो स्क्रू होते हैं जिससे टायर कसा जाता है, उन्होंने एक अखबार का पन्ना लिया और वो चार स्क्रू, चार बोल्ट उस कागज पर रख दिए और उसके बाद उन्होंने उस टायर को बाहर निकाला और बाहर निकालने के बाद स्टेपनी ले आए। और जैसे ही वो स्टेपनी लगा रहे थे, एक ऐसा हवा का झोंका आया और उस हवा के झोंके से वो कागज उड़ गया और उड़ने के साथ में ही वो चारों जो नट बोल्ट थे वो नदी में जा गिरे। अब वो हैरान परेशान, टायर तो लगा लें लेकिन बिना नट बोल्ट कसे टायर कैसे चलेगा। इधर से उमस, पसीना पसीना और कहीं कोई चारा नहीं, कहीं कोई रास्ता उन्हें दिखे नहीं। ऐसे में दूर से आता हुआ एक व्यक्ति उन्हें नजर आया। जब वो व्यक्ति उनके पास आया तो उस किसान जैसे व्यक्ति ने पूछा, साहब क्या बात है, उसने कहा, अभी मैं यहां साहब नहीं हूं, मेरी गाड़ी का टायर पंचर हो गया है, आप तो मुझे ये बताइए कि ये टायर को लगाने वाला कोई व्यक्ति, मैकेनिक यहां पास में है क्या, जिसके पास में नट बोल्ट भी मिल सके? उसने कहा, मेरे ध्यान में है, यहां से दस किलोमीटर दूर। और जैसे ही दस किलोमीटर दूर कहा, उस व्यक्ति के दिमाग में इतनी बड़ी परेशानी पहले से, और अब उसे लगा कि आज उसका मीटिंग में जाना, बीच पुल पर खड़े रहना, ये गर्मी और ऐसी मुसीबत में क्या हल हो सकता है। उसने कहा, आज बुरे फंसे। किसान ने कहा, मेरे पास एक तरकीब है और आप उस दुकान तक जा सकते हो। उस व्यक्ति ने किसान की ओर देखा, उस सामान्य आदमी की ओर देखा और हंसा। उसने कहा, भाई मैं इतनी बड़ी कंपनी चलाता हूं, इतने बड़े कर्मचारी मेरे नीचे काम करते हैं, हम पॉलिसीज बनाते हैं, पॉलिसीज को एग्जीक्यूट करते हैं, पॉलिसी लगाते हैं, इतना बड़ा काम करते हैं, बहुत बड़ा कारोबार है। जब मेरा दिमाग ही इस समस्या का हल नहीं निकाल सका, क्योंकि यहां से दस किलोमीटर दूर है जहां नट बोल्ट मिलेंगे, तो तुम मुझे क्या बताओगे? उसने कहा, साहब देखो, मैं साहब तो नहीं हूं, न मेरे अंडर में कोई कर्मचारी है, मैं तो एक सामान्य किसान हूं, लेकिन इसकी तरकीब मेरे को मालूम है, अगर आप कहें तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं। और मित्रों, संकट में जब कोई व्यक्ति होता है तो उसका बड़ापन उसे नीचे रखना पड़ता है और वो चाहता है कि उसे कहीं न कोई हल मिल जाए तो वो अपने गंतव्य पर पहुंच जाए। उसने कहा, भाई अगर आपके पास में ऐसी कोई युक्ति है तो आप मुझे बताइए। उसने कहा, बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई बहुत बड़ा काम कुछ भी नहीं है। आप ऐसा करिए, तीन टायर जो आपकी कार के दूसरे हैं उनका एक एक नट खोल दीजिए और इस टायर को लगा दीजिए, तो तीन तीन नट से टायर सभी मजबूत भी रहेंगे और आप धीरे धीरे दस किलोमीटर पहुंच जाएंगे और वहां जाने के बाद आप नए नया नट बोल्ट ले लीजिए और इसे ठीक कर दीजिए। वे वो व्यक्ति हतप्रभ, उसे लगा कि मेरी पढ़ाई, मेरी डिग्रियां, इतना बड़ा ओहदा, मेरा दिमाग जिस पे मुझे बहुत बड़ा गर्व था, आज ये चीज मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई? उसने किसान से पूछा, भाई तुम बहुत कम पढ़े लिखे हो, लेकिन मुझे बताओ कि ये आइडिया तुमको कैसे आया? मित्रों, किसान ने जो बात कही, उसने कहा कि आप मुसीबत को मुसीबत समझ करके मुसीबत ही मान रहे थे और मैं उस मुसीबत के हल ढूंढने में लगा हुआ था। आप मुसीबत में फंसे हुए थे, उसका हल नहीं ढूंढ रहे थे और मैं इसका हल ढूंढ रहा था, मुसीबत में फंसा हुआ नहीं था, इसलिए मेरा दिमाग काम कर गया और अब आप जा सकते हैं। मित्रों, कहानी तो यहां समाप्त हो रही है, लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जब भी कोई समस्या हो, जब भी आप किसी मुसीबत में हो, उस समय उस मुसीबत को अपने दिमाग पर छाए रहने मत दीजिए, मुसीबत को अपने दिमाग पर हावी होने मत दीजिए। मुसीबत से अलग होकर उसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, उसका क्या हल हो सकता है, इस पर अगर ठंडे दिमाग से विचार करेंगे तो मैं सोच रहा हूं कि जिस तरह से एक किसान ने इतने बड़े व्यक्ति का एक मार्गदर्शन कर दिया और उसकी समस्या का तत्काल समाधान हो गया, तो आपकी जिंदगी में भी ऐसी कई समस्याएं होगी जिन समस्याओं को हम केवल देख रहे हैं, उनका समाधान ढूंढने की कोशिश नहीं करते। इसलिए मित्रों, जब भी कहीं कोई कठिनाई है, जब भी कहीं कोई समस्या है, तो समस्या तो आ गई, अब उस पर देखने की, फोकस करने की जरूरत नहीं है। जरूरत है समस्या के हल पर फोकस करने की, हल को कैसे निकाला जाए इस पर चिंतन और मनन करने की। और ऐसी स्थिति जब आपके दिमाग में आएगी तो हर समस्या का, हर मुसीबत का हल आपके पास में होगा। और जिसके हाथ में सॉल्यूशन होता है, जिसके हाथ में हल होते हैं, जिसके दिमाग में इस तरह के प्रश्नों के, मुसीबतों के, संकटों के सामना करने की ताकत होती है, वो व्यक्ति जिंदगी में कभी हार नहीं सकता। आप भी नहीं हारें, मस्त रहें, प्रसन्न रहें और फिर एक नई कहानी के साथ आपके सामने रूबरू होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।